नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तर उत्तराखंड के खास बुलेटिन में। रुक करेंगे उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। देहरादून जिले में आज कोविड टीकाकरण का महाअभियान चल रहा है और कोविड टीकाकरण की दूसरी खुराक का लक्ष्य हासिल करने के लिए अब हर सोमवार को महाअभियान चलाया जा रहा है और जिसके तहत जिले के सभी 250 से अधिक टीकाकरण केंद्रों पर कोरोना का टीका लगाया जा रहा है। देहरादून जनपद में चार ऐसे टीकाकरण केंद्र स्थापित किए गए जिनमें कामकाजी लाभार्थियों को टीका लगाने की सुविधा उपलब्ध होगी। जो लोग सुबह 10 से शाम 5 बजे तक कार्यालय में ड्यूटी पर रहते हैं उन्हें भी इसका फायदा मिलेगा। और इसमें सब्जी मंडी टीकाकरण केंद्र देहरादून और सब्जी मंडी टीकाकरण केंद्र ऋषिकेश में सुबह 7 से सुबह 10 बजे तक टीके लगेंगे। और वहीं प्रदेश में कोरोना संक्रमण थमा हुआ है, लेकिन संक्रमण फैलने का खतरा बरकरार है। और वहीं त्योहारी सीजन को देखते हुए सरकार ने बंदिशें हटाकर सब कुछ खोल दिया और इससे संक्रमण को रोकना बड़ी चुनौती है। हालाँकि सरकार की ओर से त्योहारी सीजन में जिलाधिकारियों और विभागीय अधिकारियों को संक्रमण से बचाव के लिए सतर्क रहने के निर्देश दिए गए और साथ ही कोविड नियमों का पालन न करने पर सख्त बरतने के कहा है। और वहीं प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर का प्रभाव थम सा गया और पिछले कई महीने से प्रदेश में प्रतिदिन 50 से कम संक्रमित मामले सामने आ रहे और रिकवरी दर में सुधार होने से वर्तमान में एक सौ बहत्तर मरीज सक्रिय का उपचार चल रहा है। और वहीं त्योहारों के चलते सरकार ने कोविड संक्रमण की रोकथाम के लिए लगाई गई बंदिशों को हटा दिया और वहीं बाजार खुलने के समय की पाबंदी भी हटा दी गई है। कोरोना संक्रमण थमने से लोग लापरवाह बने रहे। और वहीं उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले सत्ताधारी बीजेपी को बड़ा झटका लगा। साल 2017 में विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस छोड़ बीजेपी में आए यशपाल आर्य और उनके बेटे संजीव आर्य कांग्रेस में शामिल हो गए और कांग्रेस की सदस्यता लेकर दोनों नेताओं ने घर वापसी कर ली है। दिल्ली में कांग्रेस दफ्तर में इस दौरान कांग्रेस के संगठन मंत्री केसी वेणुगोपाल, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल और पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत और रणदीप सुरजेवाला समेत तमाम नेता मौजूद रहे। और कांग्रेस में शामिल होने से पहले यशपाल आर्य ने उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। और वहीं आपको बता दें कि दोनों यशपाल और उनके बेटे संजीव साल 2017 में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे और बीजेपी की सरकार बनने के बाद यशपाल को तोहफे देते हुए उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया गया था। और वहीं अब दोनों नेता कांग्रेस में शामिल हो गए। और इस दौरान रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि यशपाल आर्य किसी पहचान के मोहताज नहीं है और लंबे समय तक वो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष है और इसके अलावा वो छह बार से यशपाल विधायक है। और उन्होंने कहा कि दलित वंचित और गरीब समाज की बढ़ोतरी के लिए पूरे उत्तर भारत में यशपाल आर्य ने कई अहम काम किए और राहुल गांधी से मिलकर यशपाल और संजीव आर्य ने कांग्रेस की सरकार का गठन करने का संकल्प लिया। और वहीं आपको बता दें कि यशपाल आर्य की कुछ महीने पहले नाराज होने की खबरें भी थी और उस वक्त मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आर्य से मुलाकात कर उन्हें मनाने की कोशिश की थी। हालाँकि लगता है कि सीएम धामी की कोशिशें रंग नहीं ला पाई। और वहीं अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस पर उत्तराखंड बोर्ड की एक सौ बासठ मेधावी बालिकाओं को सोमवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अपने आवास स्थित जनता दर्शन हॉल में सम्मानित करेंगे। और महिला सशक्तिकरण और बाल विकास मंत्री रेखा आर्य के मुताबिक बालिकाओं को स्मार्टफोन और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया जाएगा। और वहीं महिला सशक्तिकरण और बाल विकास मंत्री रेखा आर्य ने कहा कि हर जिले की हाई स्कूल और इंटर की मेधावी छात्रों को पुरस्कृत किया जाएगा। बालिका शिक्षा प्रोत्साहन कार्यक्रम के तहत बालिकाओं को स्मार्टफोन दिए जाएँगे और इससे पढ़ाई में बालिकाओं को काफी सुविधा होगी। और विभाग के सचिव हरिचंद सेमवाल के मुताबिक हर जिले से दसवीं और बारहवीं की श्रेष्ठ तीन-तीन बालिकाओं और हर ब्लॉक से बारहवीं की श्रेष्ठ छात्रों को पुरस्कृत किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि विभाग की ओर से बालिकाओं के कल्याण के लिए कई योजनाएँ चलाई जा रही और बच्चियों के जन्म पर महालक्ष्मी किट दिए जा रहे और इसके अलावा नंदा गोरा योजना भी चलाई जा रही है। और विभागीय सचिव ने आगे कहा कि मुख्यमंत्री दोपहर के बाद मेधावी बालिका को सम्मानित करेंगे। और वहीं आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि शादी जैसी चीजें के लिए हिंदू युवाओं का धर्म परिवर्तन करना गलत है। और भागवत ने इस बात पर भी जोर दिया कि परिवार वालों को उनके मन में धर्म के प्रति गर्व पैदा करना चाहिए। और वहीं आपको जानकारी के मुताबिक मोहन भागवत ने ये बातें उत्तराखंड के हल्द्वानी में कही है और वहां वो संघ कार्यकर्ताओं और उनके परिवारों को संबोधित कर रहे थे। और संघ प्रमुख ने कार्यक्रम में कहा कि धर्म परिवर्तन कैसे होता है, क्षुद्र स्वास्थ्य के लिए और शादी के लिए, और हिंदू लड़कियां और लड़के दूसरे धर्मों को कैसे अपनाते हैं। जो लोग ऐसा करते हैं वे गलत करते हैं, लेकिन ये दूसरा मसला है, क्या हम अपने बच्चों का ठीक पालन पोषण नहीं करते? और हमें अपने बच्चों को घर में ये शिक्षाएं देनी होंगी कि हमें उनके अंदर धर्म के प्रति आदर, गर्व पैदा करना होगा। और आरएसएस प्रमुख ने यह भी कहा कि लोग खुद धर्म से जुड़े सवालों के जवाब ढूंढे, जिससे बच्चे आकर कुछ पूछे तो वो कंफ्यूज ना हो। और वहीं भागवत ने कहा कि हमें अपने बच्चों को तैयार करना होगा, जिसके लिए खुद चीजें सीखनी जाननी होंगी। और संघ प्रमुख ने लोगों से भारतीय पर्यटन स्थलों पर जाने, घर का बना खाना खाने और पारंपरिक पोशाक पहनने की अपील की है।
और वहीं कोयला आधारित बिजली संयंत्रों से बिजली उत्पादन प्रभावित होने और दिल्ली में बिजली संकट की खबरों के बीच उत्तराखंड में भी बिजली संकट घेरा सकता है और राष्ट्रीय स्तर पर बिजली के दामों में पिछले चार दिन में तीन गुना की बढ़ोतरी हो गई है, जिसके बाद यूपीसीएल ने बिजली खरीद पर रोक लगा दी और अब रोजाना चार से पांच मिलियन यूनिट की किल्लत हो रही है, जिसकी भरपाई फिलहाल रोस्टर से ही की जा रही है। दरअसल पिछले तीन दिन से दिल्ली में ब्लैकआउट की आशंकाएं और चर्चाएं तेज हो गई और इस बीच राष्ट्रीय स्तर पर अचानक बिजली के दामों में बढ़ोतरी होनी शुरू हो गई है और चार दिन पहले तक नेशनल एक्सचेंज से बिजली पाँच से साढ़े पाँच रुपये यूनिट के हिसाब से मिल रही थी और इसके दाम अब बढ़कर पंद्रह से पंद्रह रुपये पचास पैसे प्रति यूनिट तक पहुंच गए और इतने महंगे दामों पर बिजली खरीद से यूपीसीएल ने हाथ खड़े कर दिए और इस वजह से राज्य में बिजली संकट पैदा हो गया। फिलहाल चार से पाँच मिलियन यूनिट की कमी हो रही है, जिसे किसी तरह रोस्टर प्रणाली से पूरा किया जा रहा है, लेकिन सोमवार को यह संकट और बढ़ने की आशंका है। और यूपीसीएल में बिजली खरीद से जुड़े अधिकारी गौरव शर्मा के मुताबिक राष्ट्रीय स्तर पर महंगी बिजली होने की वजह से खरीद रोकी गई है, लेकिन यूपीसीएल के तीन टेंडर बिजली संकट से निजात दिलाएंगे और पहले टेंडर से इस सप्ताह बिजली आपूर्ति शुरू हो जाएगी। और वहीं इकतालीस मिलियन यूनिट की है डिमांड प्रदेश में इस वक्त, और वहीं इकतालीस मिलियन यूनिट बिजली की डिमांड से, और वहीं राज्य के अपने पावर प्लांट के साथ ही अन्य स्रोतों से रोजाना करीब छत्तीस से सैंतीस मिलियन यूनिट बिजली उपलब्ध हो रही है और रोजाना करीब तीन से चार मिलियन यूनिट बिजली बाहर से खरीदनी पड़ती है, लेकिन महंगी होने की वजह से इस खरीद पर रोक लगा दी गई है। और आने वाले त्योहारी सीजन में बिजली की जरूरत बढ़ेगी और बाजार में महंगी बिजली के मद्देनजर यूपीसीएल ने तीन टेंडर डाले थे और इनमें से अक्टूबर महीने के लिए पिछहत्तर मेगावाट का टेंडर मिल गया और नवंबर और दिसंबर के लिए भी यूपीसीएल को एक सौ बीस मेगावाट का टेंडर मिला है और अक्टूबर के टेंडर से इस सप्ताह बिजली मिलनी शुरू हो जाएगी और ये बिजली करीब चार रुपये प्रति यूनिट के दाम पर खरीदी गई है। और वहीं यूपीसीएल का दावा है कि त्योहारी सीजन में बिजली की किल्लत नहीं होगी। और वहीं उत्तरकाशी जिले के पुरोला में सोमवार की सुबह एक घर धू धू कर कर जल उठा और शहर में बीचों बीच घर में लगी आग से हड़कंप मच गया और आग इतनी भीषण थी कि हर कोई सहम सा गया। और जानकारी के मुताबिक पुरोला नगर के कोर्ट रोड में एक आवासीय भवन में आग लग गई और आग से घर में रखा सामान जलकर खाक हो गया और यह देवदार का बहुत पुराना भवन था और आसपास के लोगों ने आग बुझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन देवदार का भवन होने के कारण आग और भीषण हो गई और किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। और वहीं नगर पंचायत सतपुली के विकास मोहल्ले में एक घर में सिलेंडर में आग लगी से अफरा तफरी मच गई और सूचना मिलते ही पहुँची पुलिस ने समय रहते आग पर काबू पा लिया। और वहीं थाना अध्यक्ष लाखन सिंह ने बताया कि रविवार सुबह करीब आठ बजे विकास मोहल्ला निवासी बलवंत सिंह रावत के घर में सिलेंडर में आग लगने की सूचना मिली थी और वो बिना देरी किए सिपाहियों को लेकर मौके पर पहुँचे और गृह स्वामी के लड़के की सगाई होने के कारण काफी संख्या में स्थानीय लोग और रिश्तेदार घर पर मौजूद थे और सिलेंडर में आग लगने से उसके फटने का डर भी बना हुआ था और पुलिस टीम जलते हुए सिलेंडर को घर से बाहर लाई और उसके बाद आग पर काबू पाया और समय रहते आग बुझाने से बड़ा हादसा टल गया। और पुलिस टीम में थाना अध्यक्ष के अतिरिक्त कांस्टेबल देशराज कुलदीप सिंह, सूरवीर सिंह और प्रदीप सैनी शामिल थे। उत्तरकाशी में एक मैक्स वाहन हादसे का शिकार हो गया और यह हादसा कल्याणी फेडी के बीच हुआ और सूचना पर धरासू थाना पुलिस और 108 एंबुलेंस मौके पर पहुँची और राहत बचाव कार्य शुरू किया। और जानकारी के मुताबिक उक्त वाहन में कुल 14 लोग सवार थे, जिनमें से 8 घायल व्यक्तियों को एंबुलेंस के माध्यम से सीएससी चिन्यालीसौड़ भेजा गया और अन्य लोगों को सड़क पर लाया जा रहा है। और वाहन सवार व्यक्ति शादी समारोह में शामिल होने जा रहे थे और जो कि उत्तरकाशी से राजगढ़ी मसाल गाँव तहसील बरकोट जा रहे थे। और वहीं रानीखेत एक्सप्रेस के गुजरने के दौरान बंद रेलवे फाटक को टुक-टुक चालक ने टक्कर मार दी और इससे बैरियर टूट गया और इसके बाद रेलवे सुरक्षा बल ने टुक-टुक को कब्जे में लिया, जबकि चालक मौके से भाग गया। और इस दौरान दो घंटे से अधिक समय तक गोला रोड में यातायात प्रभावित रहा। और काठ गोदाम से लालकुआं रेलवे स्टेशन पहुँची रानीखेत एक्सप्रेस ट्रैप जैसे ही जैसलमेर के लिए रवाना होने लगी, तभी गेटमैन ने गोला रोड पर स्थित रेलवे फाटक को बंद कर दिया था। और इसी समय बिंदु खता की ओर से आ रहे टुकटुक चालक ने रेलवे फाटक में टक्कर मार दी और इसके चलते बैरियर टूट गया और गेटमैन ने कंट्रोल रूम में सूचना दी और मौके पर पहुँचे रेलवे सुरक्षा बल ने टुकटुक को कब्जे में ले लिया और आरपीएफ ने टुकटुक को जब्त कर मामले में रेल अधिनियम की धारा 160 के तहत अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। नौकरी दिलाने के नाम पर देहरादून के युवाओं से ठगी करने वाला फर्जी लेफ्टिनेंट गिरफ्तार किया गया और स्पेशल टास्क फोर्स उत्तराखंड ने सचिन अवस्थी नामक युवक को गिरफ्तार किया। और जानकारी के मुताबिक एसटीएफ ने फर्जी स्टार लगी यूनिफॉर्म पहनने आई कार्ड आदि बनाकर देहरादून और आसपास के संवेदनशील इलाकों में घूमने की सूचना मिलने पर सचिन को गिरफ्तार किया। और वहीं पूछताछ में सचिन द्वारा आर्मी का लेफ्टिनेंट बनकर काफी लोगों को नौकरी का लेटर देने की बात सामने आ रही है, जिसके एवज में पैसा लेने का भी पता चला है। और अभियुक्त सचिन अवस्थी के घर से लैपटॉप में ऐसे दस्तावेज बरामद किए जिसमें फर्जी नौकरी देने से संबंधित साक्ष्य प्राप्त हुए और साथ ही आर्मी की यूनिफॉर्म, आई कार्ड जैसे उपकरण भी बरामद हुए।
और वहीं शारदीय नवरात्रि में माँ को पूजने का विशेष महत्व माना जाता है और कहते हैं कि इन दिनों में अगर कोई सच्चे मन से माँ की पूजा करे तो उसे शुद्ध समृद्धि की प्राप्ति होती है और माँ कात्यायनी को पूजने का शुभ मुहूर्त है। और तो आइए जानते हैं कि आज किस तरह से पूजा करें और आप जिससे माँ प्रसन्न हो जाए। देखिए हमारे खास रिपोर्ट।
माँ दुर्गा की आराधना के महापर्व नवरात्रि के छठवें दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। माता ने कात्यायन ऋषि के घर बेटी के रूप में जन्म लिया था, इसी के चलते ही इनका नाम देवी कात्यायनी पड़ा। माँ कात्यायनी को शत्रु और संकटों से मुक्त करने वाली माना गया। कहा जाता है कि देवी ने ही असुरों से देवताओं की रक्षा की थी। माँ ने महिषासुर का वध किया था और उसके बाद शुंभ और निशुंभ का भी वध किया था। सिर्फ यही नहीं, सभी नौ ग्रहों को भी इन्होंने ही कैद से छुड़वाया था। मान्यता है कि इस दिन जो माँ की पूजा करता है उसे सुयोग्य वर की प्राप्ति होती है। माँ की पूजा करने के लिए सुबह जल्दी उठे और नहाकर साफ कपड़े पहने। सबसे पहले गणपति बप्पा की पूजा करें, फिर देवी की तस्वीर या मूर्ति को एक चौकी पर स्थापित करें। अब एक पुष्प हाथ में ले और या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संदिता नमस्तस्य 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 नमो नमः इस मंत्र का जाप करें। फूल को माँ के चरणों में चढ़ाएं और माता को लाल वस्त्र, तीन हल्दी की गांठ, पीले फूल, फल, नैवेद्य आदि अर्पित करें। अब दुर्गा चालीसा का पाठ करें, साथ ही माँ के मंत्रों का भी जाप करें और आरती का पाठ करें। माँ कात्यायनी को शहद का भोग लगाना चाहिए। आपको बताते चले, इससे माँ बेहद प्रसन्न होती हैं। इस दिन माँ को लाल रंग के फूल चढ़ाएं। शास्त्रों में वर्णित कथा के अनुसार महर्षि कात्यायन ने देवी आदिशक्ति की घोर तपस्या कर उन्हें पुत्री के रूप में प्राप्त किया। इनकी पुत्री होने के चलते ही इन्हें कात्यायनी कहा जाता है। देवी का जन्म जब हुआ था उस समय महिषासुर नाम के राक्षस का अत्याचार बहुत ज्यादा बढ़ गया था। देवी ने ऋषि कात्यायन के घर अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी के दिन जन्म लिया था। ऋषि कात्यायन ने माँ का पूजन तीन दिन तक किया। दशमी तिथि के दिन माँ ने महिषासुर का अंत किया। शुंभ और निशुंभ ने स्वर्गलोक पर आक्रमण कर इंद्र का सिंहासन छीन लिया। साथ ही नवग्रहों को बंधक भी बना लिया था। असुरों ने अग्नि और वायु का बल भी अपने कब्जे में ले लिया था। स्वर्ग से अपमानित कर असुरों ने देवताओं को निकाल दिया था। तब सभी देवता देवी की शरण में गए। मां ने इन असुरों का वध किया और सबको इनके आतंक से मुक्त कराया। कात्यायनी की साधना एवं भक्ति करने वालों को मां की प्रसन्नता के लिए शहद युक्त पान अर्पित करना चाहिए या फिर शहद का अलग से भोग लगा सकते हैं। मां शक्ति के नौ दुर्गा स्वरूपों में मां कात्यायनी देवी को छठा रूप माना गया। मां कात्यायनी देवी के आशीर्वाद से विवाह के योग्य बनते हैं, साथ ही वैवाहिक जीवन में भी खुशियां मिलती हैं।
गोधुली वेला के समय पीले अथवा लाल वस्त्र धारण करके इनकी पूजा करनी चाहिए। इनको पीले फूल और पीला नैवेद्य अर्पित करें। इन्हें शहद अर्पित करना विशेष शुभ माना जाता है। माँ को सुगंधित पुष्प अर्पित करने से शीघ्र विवाह के योग बनेंगे और इसके साथ साथी से भी प्रेम संबंधी बाधाएं जो होंगी वो दूर होती हैं। इसके बाद माँ के समक्ष उनके मंत्रों का जाप करें। शीघ्र विवाह के लिए कैसे करें माँ की कात्यायनी की पूजा, तो आपको बताते चले। गोधूली बेला में पीले वस्त्र धारण करें, माँ के समक्ष दीपक जलाएं शीघ्र विवाह के लिए और उन्हें पीले फूल अर्पित करें। इसके बाद तीन गांठ हल्दी की भी चढ़ाएं माँ को। माँ कात्यायनी के मंत्रों का जाप करें, फिर हल्दी के गांठों को अपने पास सुरक्षित रख लें। माँ कात्यायनी को शहद अर्पित करें। अगर ये शहद चांदी के या मिट्टी के पात्र में अर्पित किया जाए तो ज्यादा उत्तम होगा। इससे आपका प्रभाव बढ़ेगा और आकर्षण क्षमता में भी वृद्धि होगी। माँ को जो सच्चे मन से याद करता है उसके रोग, शोक, संताप, भय आदि सर्वथा विनष्ट हो जाते हैं। जन्म जन्मांतर के पापों को विनष्ट करने के लिए माँ की शरणागत होकर उनकी पूजा उपासना के लिए तत्पर होना चाहिए। Special desk, Aaryaa news.
इसी के साथ उत्तराखंड के बुलेटिन में इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Aaryaa News के साथ।